नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 28 फरवरी की शिफ्ट वन का पेपर। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। पहला सवाल है करा एम एन से दोगुना कुशल है। एम किसी काम को एन से छियासठ दिन कम में पूरा कर सकता है। यदि दोनों एक साथ मिलकर काम करते हैं तो वही काम कितने दिनों में पूरा होगा? देखो, कह रहा था एम एन से दोगुना कुशल है, ये इफिशियंसी हो गया। अगर हम टाइम का रेशियो बनाए तो जस्ट अपोजिट होगा एक और दो। हमने आपको बताया था ए काम कर रहा हो एक्स दिन में, बी काम कर रहा हो वाई दिन में, तो ए प्लस बी मिलकर कितने दिनों में करेंगे, एक्स वाई अपॉन में एक्स प्लस वाई दिन में करेंगे। ये क्या होता है, ये टाइम होता है। तो हम लिख सकते हैं एक गुणे में दो बटे में वन प्लस का टू लिख सकते हैं। हमारे हिसाब से टाइम में डिफरेंस कितना है, एक का। इसी एक का मान छियासठ दिया गया था और इसका मान निकालना था, यानी कि छियासठ बटे में एक गुणे में क्या हो जाएगा, दो बटे में तीन। तो आंसर क्या आ गया, चवालीस दिन आंसर। अगला सवाल, एक निश्चित यात्रा का एक तिहाई भाग इतने की चाल से, एक चौथाई भाग इतने की चाल से और शेष भाग इतने की चाल से तय करता है। पूरी यात्रा की औसत चाल। एवरेज स्पीड का फार्मूला होता है टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम। तो भैया टोटल डिस्टेंस एक बटे तीन, एक बटे में चार, इनका एलसीएम हम मान लेते हैं, यानी कि डी मान लिया हमने बारह, तो एक बटे में तीन करेंगे तो कितना हो गया चार, अगर एक बटे में चार किया तो कितना हो गया तीन, तो चार तीन सात, रिमाइंडर कितना हो गया डिस्टेंस में पांच हो गया। अब यहां से एक चीज समझो, टाइम निकालना पड़ेगा। टाइम के लिए आपको पता है कि अगर टाइम निकालना हो तो डिस्टेंस अपॉन में स्पीड करनी पड़ती है, तो वही चीज हम यहाँ पर करेंगे। अगर टाइम हमें निकालना हो तो इसमें हमें भाग करना पड़ेगा चौबीस का, इसमें हमें भाग करना पड़ेगा छत्तीस का, इसमें हमें भाग करना पड़ेगा साठ का, यानी कि एक बटे में छः हो गया और एक बटे में बारह हो गया और एक बटे में बारह हो गया। एलसीएम ले लेंगे बारह, तो दो प्लस का एक प्लस का एक, यानी कि दो दो चार, यानी कि एक बटे में तीन, ये टोटल टाइम आ गया। तो टोटल डिस्टेंस हमने बारह मानी, एक बटे में तीन टाइम हो गया, तीन ऊपर चला जाएगा, यानी कि छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, नौ सदस्यों के एक समूह की औसत आयु बयालीस वर्ष है, सबसे बड़े सदस्य की आयु अट्ठावन वर्ष है। यदि हम उस सबसे बड़े सदस्य को समूह से बाहर कर दें तो शेष सदस्यों की औसत आयु कितनी होगी? पहली बात तो एक चीज समझो, अगर हम ये जो जा रहा है नहीं जा रहा उससे हमें कोई पंचायत नहीं, तो सबके पास इंडिविजुअल बयालीस बयालीस रहा होगा। अब वो ये कह रहा था अट्ठावन वर्ष जो सबसे बड़ा था वो चला जाता है, भैया वो बयालीस से ज्यादा कितना लेके जा रहा है, आठ से दो गया छह हो गया, पांच से चार गया एक, यानी कि सोलह ज्यादा लेके जा रहा है। वो भैया टोटल तो सोलह ज्यादा लेके चला जा रहा है, लेकिन एक लोगों में कितना ज्यादा लेके जा रहा है, तो ये सोलह की कमी होगी। एक लोगों में आठ लोग बचे ना भाई, नौ में से एक चला गया तो आठ ही तो बचे, आठ से हम भाग कर देंगे, यानी कि एक लोगों में दो की कमी होगी, तो बचे हुए लोगों का एवरेज क्या होगा, चालीस। अगला सवाल।
एक वृत्त की त्रिज्या में 35 परसेंट की वृद्धि की जाती है तो क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? देखो भाई पाई आर स्क्वायर होता है, रेडियस में अगर वृद्धि कर रहे तो दो बार करनी पड़ेगी क्योंकि स्क्वायर में है, यानी कि 35 परसेंट की वृद्धि 35 परसेंट की वृद्धि। यही तो हमें फार्मूला पता है कि A plus B plus A B upon में हंड्रेड वाला, बस खत्म हो गया। पैंतीस प्लस का पैंतीस प्लस का पैंतीस गुणे में पैंतीस बटे में सौ हो गया। सबसे पहले तो पैंतीस दूनी सत्तर हो गया, पैंतीस का स्क्वायर करेंगे बारह सौ पच्चीस, दो के बाद पॉइंट हो गया तो दो सात एक आठ बयासी दशमलव दो पाँच परसेंट आंसर। अगला सवाल सिंप्लीफिकेशन है, सबसे पहले ऑफ सॉल्व होगा तो ये तो फोर्टीन हो गया, इधर करेंगे छः सत्ते बयालीस सात सात चौदह हो गया, यानी कि डिवाइड करेंगे तो ये कैंसिल आउट होकर वन दे देगा और फिर इधर डिवाइड कर देंगे ये चौदह आंसर आ गया। अगला सवाल, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी ऊंचाई इतनी है, आधार ऊंचाई का इतना हिस्सा है, यानी कि अगर आधार बेस निकालें तो 35.7 का एक बटे में सात है, तो सात पंजे पैंतीस, सात एकम सात हो गया। ठीक है, अगर हमें एरिया निकालना हो तो ए बराबर में हाइट इंटू में बेस होता है, यानी कि बेस 5.1 है, ये 35, 35.7 हो गया। अब हमें करनी पड़ेगी कैलकुलेशन, तो इक्यावन को ऐसा करो ब्रेक करके लिख लो, सत्रह तीन इक्यावन हो गया। एक लाइन में भी गुणा कर सकते हैं आप लोग, सत्रह गुणे तीन करके कर लेना, एक लाइन में करके दिखा देते हैं कैसे करते। देखो 5.1 लिखा है, अब यहाँ पर देखो अगर हम देखें तो एक से स्टार्ट करेंगे, एक का सात में गुणा किया सात, अब एक का अगले में गुणा करेंगे पांच में, एक पंजे पांच और ये भी फॉलो करने लगेगा पहले में, सात पंजे पैंतीस और दोनों को जोड़ देंगे पैंतीस और पांच, भाई एक गुणे में पांच किया प्लस का सात गुणे में पांच किया तो पैंतीस और पांच चालीस हुआ और चालीस का जीरो हासिल लगा चार हो गया। अब एक पहुंचेगा तीसरे वाले में, एक तिया तीन हो गया, पचम पच्चीस, पच्चीस तीन अट्ठाईस, अट्ठाईस और चार बत्तीस हासिल लगा तीन, एक का सब में गुणा हो चुका, पांच का तीन में गुणा करना बचा है, पांच तीन पंद्रह तीन अट्ठारह हो गया, बटे में दो कर देंगे, दो ने में अट्ठारह हो गया, दो एकम दो जीरो, दो तीन छः, दो पंजे दस, कहीं लिखा है इक्यानवे जीरो तीन समथिंग, आंसर लगा दो। ठीक है, अब एक चीज ध्यान रखना, ये मैंने बताने में टाइम लग गया है गुणा करने में एक लाइन में, नहीं तो अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो बहुत जल्दी हो जाता है। बाकी पचास प्लस एक करके भी ऊपर गुणा कर सकते थे, जैसे इक्यावन को ब्रेक किया तो पचास प्लस एक को भी कर लेते। ठीक है, एक शर्ट इतने में खरीदी जाती है, इतने में बेची जाती है, तो लाभ परसेंटेज भाई दस रुपए का लाभ हुआ, दस बटे तीन यानी कि तैंतीस से एक बटे में तीन। इसमें कुछ भी बताने वाली चीज नहीं है, बताऊंगा तो आपका टाइम वेस्ट होगा। क्रय मूल्य का 40 परसेंट उसके विक्रय मूल्य के 30 परसेंट के बराबर है, वस्तु का लाभ परसेंटेज क्या होगा? देखो क्रय मूल्य का 40 परसेंट विक्रय मूल्य के 30 परसेंट के बराबर है, तो भैया विक्रय मूल्य 40 हो गया, 30 परसेंट क्रय मूल्य हो गया, 10 का प्रॉफिट हुआ, यहाँ पर भी आंसर तैंतीस से एक बटे में तीन। नहीं समझे? देखो सीपी का 40 परसेंट बराबर में एसपी का तीस परसेंट हो गया। अब जब इसको लिखोगे तो सीपी अपॉन में एसपी हो गया ना, तो तीस बटे में चालीस। अब आपको इतना एक्सपीरियंस होना चाहिए कि भैया हम इसको इधर ले आए, इसको इधर ले आए, इस तरीके से कर लिया, बस यही प्रैक्टिस करनी है। इसीलिए ये इजी सवाल है, आपको अपॉर्चुनिटी की तरह लेना है कि आप पेपर भी करते चल रहे, कॉन्फिडेंस बूस्ट हो रहा है, आप ये भी देखते चल रहे हैं हम स्टेप्स कटिंग कैसे करेंगे। सिंप्लीफिकेशन का देखो, इसमें सबसे पहले तो कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो हम बहुत बार बता चुके, डायरेक्ट लिखेंगे पाँच एम अपॉन में एन, पाँच दो सात, पाँच से दो गया तीन, ठीक है। एक बार और बता दें, जैसे ए अपॉन में बी और सी अपॉन में डी लिखा हो तो एक बार तो जोड़ देते हैं, एक बार घटा देते हैं, एक बार जोड़ा एक बार घटाया, इससे इस पर भी जा सकते हैं और इससे इस पर भी आ सकते हैं। तो एम अपॉन में एन अगर लिखेंगे तो सात बटे में पाँच तीन पंद्रह आंसर। अगला सवाल, एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट को 15% की छूट पर इतने में बेचा जाता है, अंकित मूल्य, छूट किस पर दी जाती है, अंकित मूल्य। 100 मान लिया, अंकित मूल्य 15 की छूट दे दी तो ये 85 का मान दिया था ना, बस इतनी कैलकुलेशन कर लो, हमें और कुछ नहीं करना है। तो 17 हो गया, 17 पना पचासी हो जाएगा, 17 पना पचासी, और इधर कर देंगे तो ये पाँच तीन पंद्रह, कहीं तीन लिखा है, आंसर लगा। पूरा करने की कोई जरूरत नहीं है, नहीं तो टाइम वेस्ट करते रह जाओगे। सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, यानी कि इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा, नौ तीन बारह, यहाँ से लगा एक, तीन तीन छः हो गया, तीन दूनी छः हो गया, तीन छः अठारह, एक सौ छियासी, एक सौ छियासी और इनका डिफरेंस एक बच गया, पंद्रह से आठ गया तो सात बच गया, इकहत्तर में चार का गुणा करेंगे, चार एकम चार, चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, पैंतालीस इसमें जोड़ देंगे तो पाँच चार नौ, आठ चार बारह हो गया और तीन हो गया, और इसमें गुणा कर देंगे तेरह का, तेरह नहीं में एक सौ सत्रह यूनिट डिजिट से काम हो गया, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस और ग्यारह सैंतीस हासिल लगा हो गया तेरह, सॉरी तीन हो गया, तेरह तीन उनतालीस और तीन बयालीस हो गया। अगला सवाल करते हैं, किसी धनराशि पर पहले वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज 600 है, दूसरे वर्ष के लिए 660 रुपए है, तो वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। बहुत आसान सवाल है भाई, दो साल का डिफरेंस हमको दिया गया था, लेकिन हमें रेट निकालनी थी ना, तो ठीक है 600 660 बढ़ गया, 600 का कितना परसेंट 60 होता है हमें ये निकालना है, तो 10 कहीं लिखा है, आंसर लगा दो। भाई क्या होता है, पहली साल तो चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज बराबर होता है, अब इस पर कुछ ब्याज मिला होगा, यही तो 60 एक्स्ट्रा हो गया, अब मिला कौन सा होगा, 600 का आर परसेंट हुआ होगा, वही मिला होगा। तो ये क्या हुआ, हमने सी आई और एस आई को करके कर लिया इसको, ठीक है, इतना कोई कठिन सवाल नहीं था। सनी की आय सोनू की आय से 15% अधिक है और सोनू की आय मोनू की आय से 30% अधिक है। सनी की आय मोनू की आय से कितने परसेंट अधिक है? अब देखो हमें सनी को और लास्ट वाले मोनू भाई साहब से हमें रिलेट करना है, तो हम इसी पर काम कर लेते ना। देखो यहाँ पर लिखेंगे सनी और ये हो गया सोनू।
ठीक है, अगर हम गुणा कर दें सोनू और अपॉन में मोनू तो हमें रेशियो मिल जाएगा। तो देखो सनी की आय सोनू की आय से पंद्रह परसेंट अधिक है, तो सोनू पहले नीचे लिखा था, हमने सौ नीचे लिख लिया, एक सौ पंद्रह हो गया गुणे में। अब देखो मोनू लिखा है, मोनू की आय से मोनू नीचे आ जाएगा सौ, पच्चीस तीस परसेंट अधिक था तो ये ऊपर पहुंच गया एक सौ तीस। ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया। अब ये इससे कैंसिल आउट सनी और मोनू का ही तो रह गया। अब हमें कुछ ज्यादा मेहनत करनी नहीं है, गुणा करना है बस देखना है। तेरह पंजे पैंसठ हो गया, हाथ से लगा छः, तेरह एकम तेरह छः उन्नीस हो गया, तेरह एकम तेरह और एक चौदह हो गया, बटे में क्या हो गया एक हजार हो गया। एक हजार से कितना अधिक हो रहा, फोर नाइन फाइव हो रहा, अपॉन में थाउजेंड इंटू में हंड्रेड, कैंसिल आउट कर देंगे फोर नाइन पॉइंट फाइव आंसर। यही तो कर रहा था, सनी की आय से मोनू की आय, सनी की आय मोनू की आय से कितना अधिक है, मोनू से कंपेयर करना था, नीचे डिवाइड कर दिया मोनू वाले को, बस खत्म हो गया। ठीक है, यदि मनीष किसी काम का तीन बटे पांच भाग अड़तालीस दिनों में करता है तो मनीष उसी काम का एक बटे पांच भाग कितने दिनों में करेगा। देखो पांच काम टोटल यहाँ पर भी है, टोटल पांच काम यहाँ पर भी है, तो हमें कुछ भी बराबर करने की जरूरत नहीं। तीन बराबर में अड़तालीस तो एक बराबर में निकाल लेंगे सोलह आंसर। नहीं समझ में आया तो ऐसे कर लो, तीन बटे पांच काम कर रहा अड़तालीस दिन में, एक बटे पांच कितने दिनों में करेगा, तब भी सोलह ही आंसर आना है। ठीक है, कह रहा था प्रत्येक में कौन सी संख्या जोड़ी जानी चाहिए ताकि परिणामी संख्या अनुपात में हो। देखो बारह, छियालीस, ग्यारह, तैतालीस। अब इसमें देखो सबसे पहले तो इसका डिफरेंस करो, छह से दो गया तो चार, चार से एक गया तीन, इनका डिफरेंस किया तीन से एक गया दो, चार से एक गया तो तीन हो गया। अब इनका सिंप्लीफाई रेशियो बना लो, ये सत्रह हो गया, ये सोलह हो गया। सोलह का गुणा हम इसमें करते हैं, सत्रह का गुणा हम इसमें करते हैं। ठीक है, तो हमने गुणा किया सोलह गुणे में बारह और डिफरेंस करेंगे सत्रह गुणे में ग्यारह, तो बारह छंग बहत्तर हो गया, हाथ से लगा सात, बारह कम बारह सात उन्नीस हो गया। इधर करेंगे तो वन एट सेवन हो गया, डिफरेंस करेंगे बारह से सात गया तो पाँच बच गया, पाँच आया। अब इसमें भाग किसका, इसका भाग करना पड़ता है, हमेशा ध्यान रखो सिंप्लीफाई रेशियो करने के बाद, देखो चौंतीस सौ बत्तीस आया था घटाने के बाद, इसको सिंप्लीफाई कर लिया, उसके बाद इनका डिफरेंस करेंगे, एक आया, उस डिफरेंस से इसमें भाग कर देंगे तो जो संख्या जोड़ने को बोले या घटाने को बोले वो आंसर आ जाएगा। मैंने क्या किया भाई, इन दोनों का डिफरेंस किया, इसका भी डिफरेंस किया, ये चौंतीस सौ बत्तीस आया, रेशियो सिंप्लीफाई किया, यानी कि इन दोनों में कुछ भी कॉमन ना रह जाए, कॉमन ना रह जाए तो हमारे पास जो बना आके वो क्या बन गया, सत्रह रेशियो में सोलह, सोलह का गुणा कर दिया इस पहले वाले बारह से, सत्रह का गुणा इससे कर दिया, इन दोनों का डिफरेंस कर दिया। हमेशा पॉजिटिव डिफरेंस लेंगे, निगेटिव नहीं लेना है। ठीक है, जो भी डिफरेंस आया वो पांच था। अब इस पांच में जो रेशियो हमने बनाया उसके डिफरेंस से हमने कर दिया भाग, तो डायरेक्ट आपका आंसर आ जाता है। ठीक है, अगला सवाल साधारण ब्याज पर निवेश करने पर एक धनराशि इतने वर्षों में स्वयं की इतनी हो जाती है, वार्षिक ब्याज की दर बताइए। देखो स्वयं की इतनी हो जाती है, स्वयं यानी कि पहले 50 थी, 50 का उनहत्तर बटे पचास करेंगे तो उनहत्तर हो गई। कितना ब्याज मिल गया भाई, उन्नीस रुपए का ब्याज मिल गया। यानी कि राशि 50 थी, टाइम उन्नीस बटे में पाँच था, रेट हमें निकालनी थी और ब्याज हमको उन्नीस मिल गया। तो ये उन्नीस से उन्नीस, पाँच से पाँच चला गया, कहीं दस लिखा होगा या एक लिखा होगा, ऐसा कुछ लिखा होगा, बात खत्म। हमें नहीं पता कितने जीरो बच रहे, क्या हो रहा है, दिमाग लगाना ही नहीं है एक्स्ट्रा। बट देखो थोड़ा बहुत भी लगाओगे ना, कुछ ना कुछ तो जाता है आपके दिमाग से, तो क्यों ही करना है। अब इसको देखो तेरह पंजे में पैंसठ, तेरह पंजे में पैंसठ, और इधर क्या लिखा था पच्चीस से कॉमन ले लो, यानी कि इधर से हमने पच्चीस कॉमन ले लिया तो ये उनहत्तर हो गया। पॉइंट कितने के बाद आ जाएगा, दो के बाद आ जाएगा, और इधर बचा पच्चीस, यानी कि इधर माइनस कर देंगे टू फाइव कर देंगे, ठीक है। तो नौ से पाँच गया चार हो गया, छः से दो गया चार हो गया, और ये बच गया हमारे पास वन। गुणे में कर देंगे पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ हो गया, पच्चीस चौकू सौ में दस जोड़ा तो एक सौ दस की जीरो हासिल लगा ग्यारह हो गया, पच्चीस से कम पच्चीस और ग्यारह छत्तीस, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल सिंप्लीफिकेशन का है भाई, डिवाइड करना है। यहाँ पर सबसे पहले इसको जोड़ेंगे ब्रैकेट को, चार एक पाँच हो गया, पाँच में हम यहाँ पर दो से डिवाइड करेंगे तो भाग तो जाएगा नहीं, तीन गुणे में पाँच बटे में दो कर देंगे तो पाँच तीन पंद्रह का मतलब साढ़े सात हो गया, बीस से पूरा आठ घटा देंगे तो बारह, दस से पाँच गया पाँच, आंसर। अगला सवाल, एक क्रॉकरी का अंकित मूल्य पंद्रह चार सौ रुपए था और उस पर बारह परसेंट की छूट दी जा रही थी। हर्ष ने दूसरी छूट पाने के लिए दुकानदार से मोलभाव किया और उसने क्रॉकरी को इतने में रुपए में खरीदा। दुकानदार द्वारा दी गई दूसरी छूट कितनी थी? भाई देखो पंद्रह चार सौ की चीज थी, बारह परसेंट की छूट दी तो बचा कितना, अट्ठासी परसेंट बचा, और इसको वन जीरो वन सिक्स फोर में बेच दिया। हम रेशियो पहले बनाते हैं, दूसरी छूट अपने आप से निकल आएगी, बस हमें केवल रेशियो जितनी जल्दी कैलकुलेशन कर लोगे आंसर हमारा आ जाएगा, ठीक है। ये कभी-कभी पेन काम नहीं करता है, पता नहीं क्या ही है दिक्कत। अब यहाँ पर देखो ये हो गया दो, चार दो छः, ग्यारह से कट जाएगा तो ग्यारह एकम ग्यारह हो गया, ग्यारह चौक चवालीस, इधर करेंगे ग्यारह नेवन निन्यानवे, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह चौक चवालीस, अभी भी कट जाएगा तो इधर कर लेते हैं ग्यारह अट्ठे अट्ठासी हो गया, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह चौक हो गया, चार दूनी आठ हो गया, चार दूनी आठ हो गया, चार एकम चार हो गया, सात तीन इक्कीस हो गया, सात दूनी चौदह हो गया, यानी कि चार की चीज तीन में बेची गई, कितने की छूट, एक की, किस पर, चार पर, गुणे में सौ, यानी कि पच्चीस परसेंट आंसर। अगला सवाल, नौ के प्रथम पांच विषम गुणजों का औसत बताना है। देखो कौन से प्रथम पांच विषम, तो सबसे पहले देखो नौ हो गया विषम, फिर नौ दूनी अठारह तो होगा नहीं, फिर नौ दूनी अठारह नौ तीन सत्ताईस आ जाएगा, फिर नौ चौक छत्तीस नहीं होगा, नौ पन्ने पैंतालीस हो जाएगा, इस तरीके से चलेगा। यानी कि अगर हम पैंतालीस सब में देखना कितने कितने का डिफरेंस हो रहा है, अठारह अठारह का हो रहा है, तो फिर नौ पन्ना पैंतालीस छह बार नहीं जाएगा, फिर सात बार करेंगे नौ सत्ते तिरसठ, आठ बार नहीं जाएगा तो नौ ने इक्यासी, बस पांच नंबर आ गए।
डिफरेंस सब में क्या है, बराबर बराबर का है, सब में बराबर है, तो फर्स्ट टर्म प्लस का लास्ट टर्म बटे में दो कर देंगे, यानी कि आंसर क्या आ गया 45। और वैसे भी अगर ये सब हमने जो जोड़ा है लास्ट में, ये करने की जरूरत थी आपके हिसाब से नहीं, क्योंकि ये बीच का टर्म है, इधर दो है इधर दो है, आंसर हम 45 ऐसे ही लगा सकते थे। ठीक है, अगला सवाल चलिए फिर अगला सवाल क्या, 28 की शिफ्ट वन हमने कंप्लीट कर ली। ठीक है, कोई सजेशन वगैरह कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, और सोल्यूशन पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दी जाती है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिएगा। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।